हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Dr Ankit Potdar, मैं एक लैप्रोस्कोपिक एंड बैरिएट्रिक सर्जन हूँ मुंबई से। आज के इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि ऐसे कौन से पदार्थ हैं जिनकी वजह से एसिडिटी होती है और ऐसे क्या लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन करने चाहिए जिससे एसिडिटी जा सकती है बिना कोई ट्रीटमेंट से। तो सबसे पहले कि ऐसे कौन से पदार्थ हैं, जो सबसे पहला पदार्थ है जो है कि coffee, carbonated drinks, मतलब जितने भी ओवर द काउंटर जो carbonated drinks है वो, जितने भी जो Processed food है, मतलब जो भी प्लास्टिक की कैरी बैग में जो फूड अवेलेबल है जैसे कि चिप्स या कोई भी चिवड़ा वगैरह, smoking, alcohol, garlic, onion, spicy foods, ये जितने भी फूड्स है ये सारे ट्रिगर करते हैं एसिडिटी के लिए। तो ये सब चीज़ों को अगर आप अवॉइड करेंगे तो जाहिर सी बात है कि आपका एसिडिटी का जो प्रमाण है काफ़ी हद तक कम हो सकता है। पर इन सबसे भी ज़रूरी है कि लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन, क्योंकि मैंने काफ़ी सारी बार देखा है कि लोग काफ़ी एक ही टाइम पे काफ़ी सारा खाना खा लेते हैं, काफ़ी फास्ट खाना खाते हैं। ये जब चीज़ें बॉडी में होती है तो उससे भी एसिडिटी काफ़ी बढ़ सकती है। तो लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन मतलब कि सबसे पहले तो आपको फ्रीक्वेंट मील्स पर कम खाना है, मतलब आप हर दो-दो घंटे में खाइए, पर जो क्वांटिटी आप खा रहे हो वो काफ़ी कम क्वांटिटी खाइए। आपकी जो स्पाइसी या ऑयली फूड अगर आप खा रहे हैं तो उसे काफ़ी कम करना ज़रूरी है। हाई फाइबर डाइट या हाई प्रोटीन डाइट खाइए, पर हम हाई कार्बोहाइड्रेट डाइट खाते हैं जिसमें हम ज़्यादा चपाती, ज़्यादा राइस खाते हैं और सब्जी वगैरह काफ़ी कम हद तक खाते हैं। तो ये चेंज करना काफ़ी ज़रूरी है। आप सब्जी या दाल ज़्यादा खाइए और राइस और चपाती कम भी खाएंगे तो भी चलेगा, क्योंकि उसमें हाई फाइबर डाइट और हाई प्रोटीन डाइट की वजह से बॉडी को भी आराम या बॉडी को भी एनर्जी मिलती है और न्यूट्रिशन मिलते हैं, और जो एसिडिटी बनने की जो चांसेस है काफ़ी हद तक कम हो सकती है। रात के खाने के बाद 3 घंटे तक आपने बेड पे नहीं जाना चाहिए, क्योंकि मैंने देखा है काफ़ी सारे लोग खाना खाते हैं और तुरंत बेड पे सोने के लिए चले जाते हैं। तो उसकी वजह से जो एसिड जो बनता है पेट में वो ऊपर ट्रैवल कर जाता है बिकॉज ऑफ एंटी ग्रेविटी, और उसकी वजह से एसिडिटी होना काफ़ी संभावनीय है। सबसे इंपॉर्टेंट बात, बहुत सारे लोग इसको लिए एग्री नहीं करेंगे, पर अगर आप खाने के बाद walking या jogging करते हैं या exercise करते हैं, उसकी वजह से जो आप जो खाना खाते हैं उसका जो एनर्जी में कन्वर्शन है वो काफ़ी जल्दी होता है, और इसकी वजह से एसिडिटी या गैस्ट्राइटिस काफ़ी हद तक कम हो सकती है। जब भी हम ये लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन करते हैं, आप ये बात पे एग्री नहीं करेंगे कि अगर आप कोई भी खाने के बाद या डेली रूटीन अगर आप बना लें कि कोई खाने के बाद अगर आप walking या jogging पे जाते हैं, उससे काफ़ी हद तक आपकी एसिडिटी या गैस्ट्राइटिस कंट्रोल में रहती है। जो लोग मोटापे से परेशान हैं, जो लोग काफ़ी मोटे हैं, उन लोगों में जो एसिडिटी है वो अगर आप वेट लॉस के हिसाब से अगर आप काम करेंगे, वेट लॉस करने के लिए जो एक्सरसाइज है या जो डाइट फॉलो करेंगे, उससे आप देखेंगे कि आपका एसिडिटी या गैस्ट्राइटिस काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। पर ऐसे भी कुछ चीज़ें हैं जिसकी वजह से आप अगर डाइट भी कंट्रोल में करेंगे या लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन भी करेंगे, फिर भी कुछ लोगों में एसिडिटी नहीं जाएगी, क्योंकि ऐसे काफ़ी सारे बैक्टीरियाज है जो अपने स्टमक में प्रेजेंट होते हैं, वो उसकी वजह से एसिडिटी ये कुछ भी करने की वजह से नहीं जाएगी। या कभी-कभी कुछ लोगों को मेडिकेशन की ज़रूरत पड़ती है ताकि एसिडिटी कंट्रोल में रहे। अगर आपको इस बारे में और भी कुछ जानकारी चाहिए तो हमारे कमेंट में आप कमेंट कर सकते हैं। मैं या मेरी टीम मेंबर में से कोई ना कोई आपको रिप्लाई ज़रूर करेगा। Thank you.